ये राजनीति है, यहां कुछ भी कभी भी रातों रात हो सकता है और इसका जीता जागता उदाहरण देखा है महाराष्ट्र ने, क्योंकि महाराष्ट्र में जो सरकार बनी है वो शायद ही किसी को लग रहा था कि बनेगी कभी, क्योंकि बीजेपी जिस तरीके से बैकफुट पे गई थी और उसके बाद तगड़ा उछाल, कमबैक बीजेपी का सीधा एनसीपी के साथ, यानी कि बीजेपी और एनसीपी की सरकार महाराष्ट्र में बन गई है। स्वागत है आपका SPN9news में, मैं हूं आपके साथ आपका होस्ट ऋतिक, और आज बात करेंगे महाराष्ट्र सरकार पर, हमारे साथ हमारे सहयोगी पत्रकार अमन जी के साथ। सब बातें चली अमन सर, सब कुछ हुआ कि चलिए महाराष्ट्र में तो बीजेपी बैकफुट पे, एनसीपी, कांग्रेस और शिवसेना ये तीनों मिलकर पार्टी कवायद में जुटे थे कि हमारी सरकार बन जाएगी वहां पे। लेकिन आप देखिए रातों रात सरकार बनी है। devendra fadanvis ने शपथ ले लिया मुख्यमंत्री के पद पर। शरद पवार के जो भतीजे हैं अजित पवार, अजित पवार ने deputy cm के पद पर शपथ ले लिया है। दोनों ने, बीजेपी और शिवसेना ने मिलकर महाराष्ट्र में सरकार बना ली है। बताइए इसके बारे में।
देखिए ऋतिक, लगातार अगर हम बात करें महाराष्ट्र को लेकर तो जिस तरह का दंगल वहां पर देखने को मिला है, देखिए राजनीति में यही कहा जाता है कि शह और मात का खेल है, कब क्या हो जाए नहीं कहा जा सकता।
हम्म। जी। हम्म।
यही एनसीपी थी जो लगातार बीजेपी के खिलाफ पानी भर भर के उनको गालियां दिया करती थी, यही एनसीपी है जो अब उनके साथ खड़ी होकर सरकार बना रही है। लेकिन इसमें भी अभी पेच है, क्योंकि लगातार ये कहा जा रहा है कि क्या एनसीपी के अध्यक्ष ने उसको समर्थन पत्र दिया है, क्या शरद पवार की तरफ से कुछ ऐसा आया है, क्या जो उनको आमंत्रित आमंत्रण करने के लिए भेजा गया, कुछ बोला गया है, क्योंकि राज्यपाल की तरफ से तकरीबन सुबह पौने छः या छः के आसपास राज्यपाल शासन खत्म किया, उसके सवा आठ बजे मुख्यमंत्री पद की शपथ हो जाती है।
जी। शरद पवार का कोई ऐसा नहीं आया है। हम्म, हम्म,
तो ये बहुत जल्दबाजी में किया गया काम है और क्या इसके मायने हैं, क्या इसके तौर तरीके हो सकते हैं।
हम्म।
और सबसे महत्वपूर्ण बात की जितने विधायक हैं क्या वो विधायक उतने हैं कि वो सरकार बना सकें, इस तरह की बातें लगातार उठ रही हैं। और शरद पवार भी, हाँ शरद पवार भी कहने के दबी जुबान में ही सही, लेकिन कहते हुए नजर आ रहे हैं कि इस ये समर्थन जो है एनसीपी का नहीं, ये हो सकता है अजीत पवार का समर्थन हो।
समर्थन कितने हैं? जी।
तो क्या अब एनसीपी भी टूट के कगार पे आ गई है, क्या एनसीपी भी अब जो है दो भागों में बढ़ जाएगी?
शरद पवार को लेकर जो शिवसेना नेता संजय राउत है उनका कहना है कि जो एनसीपी ने काम किया है वो अंधेरे में डाका डालने का काम किया है।
देखिए बिल्कुल, और अभी इसको लेकर पुख्ता जानकारी नहीं है कि क्या इसमें संभावना है, लेकिन फिलहाल जब ये फ्लोर टेस्ट होगा और जब बहुमत की बात आएगी तो कितने विधायक बीजेपी के साथ खड़े होते हैं और किस तरह का वो अपना बहुमत साबित कर पाते हैं, ये देखना दिलचस्प होगा।
जी।
लेकिन हाँ, कुल मिलाकर राजनीति में जिस तरह से करवट बदली है महाराष्ट्र में और सिर्फ एक रात में, ये बहुत बड़ी बात हो जाती है, क्योंकि अगर आप देखें शाम तक की बात चल रही थी, udhav thackrey सीएम बनेंगे, एनसीपी कांग्रेस और तीनों शिवसेना मिलकर लगातार ये बैठक कर रहे हैं, बातें कर रहे हैं कि भाई आपस में हमारा गठजोड़ हो गया है और लगभग ये स्थिति बन गई है कि हम सरकार में आ रहे हैं।
जी। हम्म। सीएम जी। हम्म। जी हाँ, जी हाँ।
हालांकि एक दो इश्यूज थे उनके ऊपर भी हम डिस्कस करके आज खत्म करेंगे, लेकिन अब सुबह उठते हैं पता चलता है छह बजे के आसपास राज्यपाल शासन जो है महाराष्ट्र से खत्म हो गया।
जी। हम्म।
सवा आठ, आठ के आसपास जो devendra fadanvis है उन्होंने सीएम पद की शपथ ले ली है और साथ में deputy cm बन गए अजित पवार।
सीएम पद की शपथ ले ली।
तो ये जो पावर का गेम हुआ है, पवार ने पावर का जो गेम खेला है, ये अपने आप में बड़ा अद्भुत है महाराष्ट्र में।
जी।
और ये अब एक और जो राजनीति का हम कहते थे गठजोड़ की संभावना जो खारिज करते हुए नजर आते थे, उसने एक और ये संभावना दे दी है।
हम्म। देवेंद्र जी, devendra fadanvis ने सीएम पद के जो सीएम पद का शपथ लिया, शपथ लेते ही उन, उन्होंने मीडिया से बातचीत की।
जी।
बातचीत के दौरान उन्होंने कहा कि महाराष्ट्र में स्थायी सरकार चाहिए, खिचड़ी नहीं। और हम जो है, अगर शिवसेना की बात करें तो शिवसेना ने जनता के जनादेश का जो स्पष्ट जनादेश जो था उसका अपमान किया है शिवसेना ने, और उसका आज भुगत रहे हैं वो भोगी।
जी। बिल्कुल। देखिए जी।
लेकिन अगर बात करें तो बीजेपी ने कहीं ना कहीं जब वो बैकफुट पे गई थी, जब उनकी नज़र में कोई पार्टी उनसे गठबंधन उनके साथ कर नहीं रही थी, तब जाकर एनसीपी से अजीत पवार निकले और अजीत पवार ने रातों रात सरकार बना ली।
जी। जी।
लेकिन अगर बात करें तो तीन से आज से तीन चार दिन पहले जब शरद पवार नरेंद्र मोदी से मिले थे तो लोगों का कहना था कि हो सकता है बीजेपी और शिवसेना की, ये बीजेपी और एनसीपी की सरकार बन जाएगी।
जी।
लेकिन शरद पवार ने कहा था कि मैंने कोई पार्टी के लेकर बात नहीं की है, मैंने कोई सरकार को लेकर बात नहीं की, मैं किसानों के मुद्दे पर गया था बात करने। लेकिन वहीं से टर्निंग पॉइंट नहीं लगता आपको हो गया था कुछ?
देखिए बिल्कुल जाहिर जाहिर सी बात है, और कहीं ना कहीं सुबुहाट नजर आ रही है। संजय राउत का जिस तरह से बयान है, वो ये कह रहे हैं कि भाई एक डाका डालने वाली स्थिति कहीं ना कहीं एनसीपी ने पैदा की, अजित पवार ने पैदा की है। तो बिल्कुल ये महाराष्ट्र में एक नए तरीके का उदय हुआ है, नए तरीके का एक जो संगम देखने को मिल रहा है, नए तरीके की बातें वहाँ पर देखने को मिल रही है।
हम्म। जी।
और सबसे बड़ी बात कि क्या ये शरद पवार के इशारे पर हुआ है या उनके इशारे पर ये चीज़ें नहीं हुई हैं, उनके खिलाफत में जाकर हुई हैं।
जी हाँ। हम्म।
अगर ऐसा होता है तो शिवसेना जो एनसीपी है उसमें भी दो फाड़ होते हुए नजर आएंगे और उस स्थिति में क्या बीजेपी अपने इस जो पर्याप्त बहुमत है वो जुटा पाएगी, क्या पर्याप्त विधायक जुटा पाएगी, ये देखना दिलचस्प होगा।
हम्म। हम्म।
लेकिन कुल मिलाकर जो बड़ी खबर है वो यही है कि एनसीपी और जो है बीजेपी ने मिलकर महाराष्ट्र की सत्ता पर एक बार फिर कब्जा कर लिया है।
बीजेपी।
और मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस जो कहते थे केंद्र में नरेंद्र, केंद्र में नरेंद्र और महाराष्ट्र में देवेंद्र, तो वो जुमला उनका अब सच होता हुआ नजर आ रहा है।
जी हाँ। जी हाँ। सीएम तो मैं ही बनूंगा। देवेंद्र।
हालांकि अभी आने वाले दिनों में क्या कुछ होगा ये देखने वाली बात होगी, लेकिन फिलहाल जिस तरह की बाजी, जिस तरह की एक तरह के दंगल में जो पटकी मारी है वह विपक्षी दलों को बीजेपी और एनसीपी ने, वो मेरे ख्याल सबको चौंकाने वाली खबर है।
जी हाँ। जी, बहुत बहुत शुक्रिया सर हमारे साथ इस पर बात करने के लिए। तो चलिए, महाराष्ट्र में तो कांग्रेस और शिवसेना को बुरी तरह की खानी पड़ी है, पीठ पीछे जो वार एक तरीके से किया गया है, और कह रहे हैं संजय राउत भी, शिवसेना नेता जो है, उनका भी कहना है कि अंधेरे में डाका डाला है एनसीपी ने। लेकिन अगर बात करें तो रातों रात सरकार बन गई बीजेपी और एनसीपी की। शरद पवार कह रहे हैं कि मेरा तो समर्थन फिलहाल नहीं है, मैं इस पर विचार करूंगा, विचार विमर्श के बाद ही कुछ होगा। लेकिन अजीत पवार ने समर्थन देकर पार्टी महाराष्ट्र में बना ली है, deputy cm यानी कि उप मुख्यमंत्री बन गए हैं महाराष्ट्र के। और devendra fadanvis ने जैसा कहा था कि सीएम तो मैं ही बनूंगा। और अगर बात करें तो आज से दो हफ्ते पहले जब दादर के बीजेपी ऑफिस में, मुंबई के दादर स्थित जो बीजेपी ऑफिस है, वहां पर devendra fadanvis से मीडिया ने बात की थी, तो उन्होंने ये भी कहा था हंसते हुए कि सीएम तो मैं ही बनूंगा। लेकिन अब देखिए कि सीएम devendra fadanvis बन गए हैं। आज से, आज ही उन्होंने कुछ ही घंटे पहले सीएम पद का शपथ ले लिया है और अब दिख रहा है कि महाराष्ट्र में वाकई देवेंद्र आ गए हैं। अब देखना यह होगा कि क्या होता है, कुछ विपक्ष इस पर क्या करती है, क्या शरद पवार बहुत बड़ा बयान कुछ देते हैं। इन सबको देखने के लिए देखते रहिए SPN9news।